कक्षा ग्यारह के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है साइंस के सेकंड Model Paper में। इससे पहले हम पहला Model Paper देख चुके हैं और इससे भी पहले हम सामाजिक के पूरे सिलेबस को चैप्टर वाइज कंप्लीट कर चुके हैं। तो अगर कोई नया विद्यार्थी है तो वो Playlist में जाकर ज़रूर देख लें और अपना जो वीडियो है वो रोज़ शाम पाँच बजे आता है, तो आप पाँच बजे के बाद में कभी भी देख सकते हो। कल संडे था तो संडे को हमने टेस्ट लिया था। अब उसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक किसकी आई है, कितना उन्होंने स्कोर किया है, वो आपको आज इसी वीडियो में पता चलेगा। तीनों का नाम भी आप आज इस वीडियो में आप देखने वाले हो, है ना। तो इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं उनको ट्रिक्स के माध्यम से याद करवाऊंगा। मैं चाहता हूं कि जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, कम से कम वो तो अभी के अभी आपको याद हो जाए। साइंस है तो कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे लगेंगे जो हो सकता है समझ में ना आए, लेकिन समझने की कोशिश करना। और दूसरी प्रॉब्लम अपने साथ ये भी हो रही है कि छाले हो रहे हैं, तो इससे भी वीडियो की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी मतलब ख़राब जा सकती है, लेकिन आपको पेशेंस बना के अच्छे से देखना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके लिए है, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको समझाने की। देखो पहला क्वेश्चन है कि जब एक परखनली में अम्ल के घोल को क्षार के घोल में मिलाया जाता है तो फिर क्या होता है। देखो एक परखनली है जिसमें क्या हो रहा है, अम्ल का घोल पहले से ही है, अब इसमें हमने क्षार का भी मिला दिया, तो ये कह रहा है कि अब क्या होगा बताओ। अम्ल का मतलब होता है खट्टा घोल मान लो, और क्षार यानी नमकीन या नमक वाला जो घोल है, कड़वा घोल है वो मान लो। अब देखो होता क्या है, आपने एक कहावत सुनी है ना कि भाई एक जो एक पेटी है उसमें सेब ही सेब भरे हुए हैं, अच्छे अच्छे सेब। अब उसमें अगर एक ख़राब सेब भी चला जा सेब चला जाता है तो वो पूरे सेबों को ही क्या करता है, बिगाड़ देता है, ख़राब कर देता है। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होगा, ऐसा ही समझना है हमें। तो जो क्षार है ना वो बुरा है एक तरीके से, अम्ल जो है वो अच्छा है, है ना। तो जब अम्ल के घोल में क्षार को मिलाएंगे ना तो पहली घटना तो ये होगी, ये पूरा ही नमकीन हो जाएगा, है ना, पूरा ही क्या हो जाएगा, ये नमक बन जाएगा। तो ये तो आपको याद रखना है, हो जाएगा। और दूसरी बात, इसका तापमान बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा, घोल का तापमान बढ़ जाएगा। तो ये दो बातें आपको याद रखनी है। अब दो आंसर कैसे आएंगे इसमें एक साथ, तो देखो क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि दो और चौथा जो कथन है वो सही है यहाँ पर, ठीक है। तो अभी से आप इनकी प्रैक्टिस कर लो, जब आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको नया नया नहीं लगेगा, वरना कई सारे विद्यार्थियों को तो समझ में ही नहीं आएगा। तो आप तो अपने माध्यम से देख रहे हो, तो भाई साहब तैयारी तो बढ़िया ही करेंगे हम। देखो सेकंड क्वेश्चन है, जब आर्द्र दिन, आर्द्र दिन का मतलब है थोड़ा सा नमी वाला जो दिन होता है ना उसकी बात कर रहे हैं। तो जब आर्द्र दिन है उसमें हाइड्रोजन क्लोराइड गैस तैयार की जाती है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन गैस बना रहे हैं, ठीक है, हाइड्रोजन क्लोराइड सॉरी। तो गैस को आमतौर पर कैल्शियम क्लोराइड युक्त गार्ड ट्यूब से गुजारा जाता है, एक ट्यूब होती है तो उससे इसको गुजारा जाता है। गार्ड ट्यूब के लिए कैल्शियम क्लोराइड की भूमिकाएं, तो जो गार्ड ट्यूब है हम ये कह रहे हैं कि भाई हाइड्रोजन क्लोराइड गैस बनाने के लिए उसको कैल्शियम क्लोराइड युक्त एक गार्ड ट्यूब होता है उससे गुजारा जाता है। तो ये कह रहा है कि ये क्या करता है, मतलब ये जो गार्ड ट्यूब होता है जिसमें कैल्शियम क्लोराइड है, इसका क्या काम होता है वहाँ पर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि गैस से जो नमी होती है ना, ये उसको सोख लेता है। क्या करता है ये, उसकी नमी को सोख लेता है, क्योंकि नमी वाला दिन होता है ना, इसीलिए तो क्या करता है ये नमी को सोख लेता है। बाकी इसका एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पर देख सकते हो। अगला प्रश्न है आपके लिए, निम्नलिखित में से किस लवण में क्रिस्टलीकरण का जल नहीं होता? तो क्रिस्टलीकरण का जल इनमें से किसमें नहीं होता वो आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बेकिंग सोडा में। किसमें नहीं होता? बेकिंग सोडा में क्रिस्टलीकरण का जल नहीं होता। आगे देखो यहाँ पर ऐसा भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसमें हमसे क्या पूछ रहा है, इसमें हमसे पूछ रहा है कि जो, अरे भाई साहब क्या ही हो गया ये, अम्लीय शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही बढ़ता हुआ क्रम है? बढ़ता हुआ क्रम है का मतलब है कि इनमें से जैसे वो होता है ना सात तक क्या होता है वो पीएच तक अम्ल होता है, तो इनमें से किस में सबसे ज़्यादा अम्ल है, फिर उससे भी ज़्यादा किस में अम्लीय है, फिर उससे भी ज़्यादा किस में अम्ल है, ये पूछ रहा है हमें। तो राइट आंसर हो जाएगा कि पानी में अम्ल होता है, फिर पानी से ज़्यादा एसिड सॉरी एसिटिक एसिड या एसिटिक अम्ल में होता है, फिर एसिटिक अम्ल से भी ज़्यादा किस में होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड में अम्ल ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से हमें बताना रहेगा। अगला प्रश्न है कि जब आ, क्या पूछ रहा है, जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ प्रतिक्रिया करता है तो क्या बनता है? पूछ रहा है कि जब एक जिंक है वो जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया कर रहा है तो बताओ क्या बनेगा? तो सोडियम जिंकेट और हाइड्रोजन गैस बनेगी। क्या बनेगा? सो, सोडियम, ये तो देखो याद भी हो जाएगा, सोडियम और जिंक, तो सोडियम जिंकेट और हाइड्रोजन फिर हाइड्रोक्साइड से अलग होकर हाइड्रोजन गैस बन जाएगा। तो बाकी यहाँ पर कैसे बना ये पूरी जो अभिक्रियाएँ प्रतिक्रियाएँ वो यहाँ पर दे रखी हैं। अगला देखो जो कि हम ट्रिक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछेगा। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है ध्यान से देखना और अभी के भी आपको याद भी होगा। देखो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई जो टमाटर होता है ना, आज इनकी ही भाई साहब इनकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो जो टमाटर होता है वो किस अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है? मतलब सिंपल पूछ रहा है कि टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो बताओ, मतलब खट्टा लगता है ना टमाटर, तो वो खट्टा लगता है अम्ल की वजह से। तो जो अम्ल होता है कौन सा अम्ल होता है उसमें? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सेलिक अम्ल। कौन सा? ऑक्सेलिक, ऑक्सेलिक ऐसे कुछ कहते हैं इसको। अब इसको कैसे याद रखेंगे? इसको ऐसे याद रखेंगे भाई जो आप बाज़ार में जा, जा रहे हो वहाँ पर ना आपको मतलब एक टमाटर भाई साहब बेच रहे हैं तो उनके टमाटर को एक बेल खा गया, बेल को क्या बोलते हैं? ऑक्स बोलते हैं, बोलते हैं ना। तो ये क्या लिखा हुआ है? ऑक्स। तो टमाटर को कौन खा गया? ऑक्स खा गया, यानी कि बेल खा गया। अब आपको याद रह जाएगा कि भाई ऑक्सेलिक एसिड होता है टमाटर में तो भाई ओक्स बेल और इसी में होता है ऑक्सैलिक अम्ल, तो ऑक्स ऑक्स दोनों मिल गए, इसमें इसको ये पसंद आ गया, क्या दिक्कत, ये खा गया उसको। तो टमाटर में कौन सा अम्ल होता है, टमाटर को कौन खा गया, बेल खा गया। बेल को क्या बोलते हैं, ऑक्स बोलते हैं, तो ऑक्सैलिक अम्ल हो जाएगा, है ना। ऐसे याद किया करो दोस्तों, जब जाके मतलब बैठेगा आपका मामला। सातवां क्वेश्चन है, नमकीन पानी है, मतलब जो नमक लवणीय जल कर रहा है, मतलब ये हिंदी में क्या कर रहा है, लवणीय जल, या फिर इसको आ, जो भी है, खैर राइट आंसर हो जाएगा सोडियम क्लोराइड का जल। जो सोडियम क्लोराइड का जल होता है, यानी कि ये क्या पूछ रहा है आपसे, ये पूछ रहा है कि सो जो लवणीय जल है ना उसका सूत्र भी पूछ सकता है, एन ए सी एल हो जाएगा, या फिर उसी को हिंदी में ढंग से कहेंगे तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड का जलीय घोल ही क्या होता है, लवणीय जल होता है, यानी कि नमकीन पानी होता है। अब देखो यहाँ पर आपसे ये पूछ रहे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम ट्रिक के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। क्या पूछ रहा है, ये थोड़ा सा हिंदी में हो गया ना इसलिए, ये पूछ रहा है N A two C O three और फिर पाँच जो पीछे लिखा हुआ है ना वो का वही है, तो N A two C O three dot ten H two O, ये फॉर्मूला किसका है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ना वॉशिंग सोडा का। क्या हो जाएगा, वॉशिंग सोडे का फॉर्मूला। आपसे पूछेगा कि भाई वॉशिंग मतलब उसका रासायनिक समीकरण लिखो, क्या बोलते हैं इसको, है ना। तो आपसे क्या पूछेगा कि वॉशिंग सोडा का रासायनिक समीकरण लिखो, अभिक्रिया क्या बोलते हैं इसको वो, तो आप क्या लिखोगे N A two C O three dot ten H two O. तो ऐसे याद कर लोगे आप, नाटू कोटरी, नाटू कोटी, ऐसे कुछ याद करो, नाटू कोटी, क्या याद करोगे, नाटू कोटी, नाटू कोटी, नाटू का मतलब एन ए टू नाटू, को यानी सी ओ को थ्री कोटी, नाटू कोटी, नाटू कोटी क्या है, नाटू कोटी मतलब वॉशिंग सोडा है अपना, वॉशिंग सोडा क्या है, नाटू कोटी। तो आज इसे अपना जो, जो वॉशिंग सोडा होता है उसका नाम क्या हो जाएगा, नाटू कोटी। फिर टेन एच टू ओ लगा देना पीछे अपने आप, वहाँ पे वैसे भी ऑप्शन होंगे तो आप आराम से कर लोगे। क्या याद करोगे, नाटू कोटी, नाटू कोटी, नाटू कोटी, ऐसे कुछ करके रट लो अभी के लिए। अगला प्रश्न है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए जिप्सम को किस तापमान पर गर्म किया जाता है। आपको बनाना है प्लास्टर ऑफ पेरिस, क्या बनाना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो जो जिप्सम होता है उसको किस तापमान पर गर्म करते हैं, तो भाई साहब 100 डिग्री सेल्सियस पर उसको गर्म करते हैं। हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट में पानी के कितने अणु होते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा 2 अणु होते हैं। इसका मतलब क्या पूछ रहा है, ये यहाँ पर जिप्सम का सूत्र जो होता है ना उसी को बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ऐसे कुछ है, ये जो भी है नाम लिखा हुआ है। तो इसमें पानी के कितने अणु हैं, यहाँ पर ये जो दो दिख रहे हैं ना आपको टू एच टू ओ, तो ये एच टू ओ पानी हो गया और इसमें कितने अणु हैं, दो अणु हैं। तो इसमें ये पूछ रहा है कि जो जिप, ऐसे भी पूछ सकता है जिप्सम का सूत्र दीजिए, तो जिप्सम का सूत्र आ, आ जाएगा अपना C A S O four dot two H two O, ये क्या हो जाएगा जिप्सम का सूत्र। ऐसे ही आपसे पूछा जाता है दोस्तों, तो जिप्सम का सूत्र भी जरूर याद रखें, या फिर इसी को हाइड्रेट कैल्शियम सल्फेट बोलते हैं। तो जैसे भी आपको याद रखना हो कम से कम जिप्सम जरूर याद रखिए, जिप्सम डायरेक्टली पूछता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना, आपने एक गा, वो एक गाना सुना होगा, आ, वो कौन सा है, वो जिप्सी वाला है ना अपना गाना, वो अभी चला था ट्रेंडिंग में, मेरा बालम थानेदार चलावे जिप्सी। तो जिप्सी से याद कर लो भाई, एक लड़की ना वो गाना गा रही है कि मेरा बालम थानेदार चलावे जिप्सी, तो फिर अपन कहेंगे कि कहाँ सो लायो जिप्सी, क्या मतलब अपनी भाषा में क्या कहेंगे, कहाँ सो, कासो का मतलब क्या हो जाएगा, मतलब कहाँ से, तो कासो लायो जिप्सी, कासो का मतलब सी ए एस ओ फोर। दोस्तों अभी के लिए मतलब ना हमें थोड़ा सा स्टार्टिंग का जो वर्ड है ना वो पकड़ में आ जाना चाहिए, तो फिर तो ऑप्शन भी हमारे सामने रहेगा। तो ऑप्शन में कासो मतलब सी ए एस ओ फोर, का यानी सी ए सो यानी एस ओ हो जाएगा। तो जिप्सम वो लड़की गाना गा रही है कि भाई मेरा बालम थानेदार चलावे जिप्सी, तो हम कहेंगे कि कासो लाए जिप्सी, मतलब जिप्सी कहाँ से लाया है वो, तो जिप्सम का सूत्र हो जाएगा सी ए एस ओ फोर। वरना दोस्तों आपको इसमें कंफ्यूजन होगा काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि कई सारे सूत्र पूछेगा आपसे, तो ज़रूर इसको याद रखें, कैसे भी अपनी ट्रिक भी बना सकते हैं। सोडियम कार्बोनेट एक क्षारीय नमक है, क्योंकि ये निम्नलिखित में से किसका नमक है, तो राइट आंसर हो जाएगा कमजोर एसिड और मजबूत आधार का ये नमक है। क्षार हैं, क्षार क्या है, क्षार जो पानी में घुलनशील होते हैं, क्षार क्या होते हैं, पानी में घुलनशील होते हैं। आगे प्रश्न पूछ रहा है, अम्ल और क्षार के जलीय घोल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भाई देखो जो पीएच होता है ना, किसके बारे में पूछ रहा है, एक मिनट एक मिनट, अम्ल और क्षार के गलिए हमने मिलाया था ना, अम्ल और क्षार को मिलाया था हमने पानी में एक साथ मिलाया था, तो उसके बारे में ये पूछ रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका पीएच ज़्यादा होगा, अम्ल कमज़ोर होगा। कैसे होगा भाई, हमने जाना था कि भाई वहाँ पे क्या हुआ था, जब हमने गोलों को मिलाया था तो चली किसकी थी, कड़वे की, यानी कि क्षार की चली थी। अब जब क्षार की चल गई तो अम्ल तो कमज़ोर हो गया ना, और पीएच अधिक का मतलब क्या है भाई, सात से नीचे वाले अम्ल होते हैं तो अम्ल तो कमज़ोर हो गया, और सात से ज़्यादा होते हैं वाले होते हैं क्षार, इसका मतलब जो क्षार होता है ना वो ज़्यादा, मतलब सात से ज़्यादा हो गया ना, तो पीएच क्या हो गया, अधिक हो गया और अम्ल कमज़ोर हो गया, तो ये तो बात सही है। दूसरी पीएच कम और क्षार जो है कमज़ोर हो जाएगा। अगर पीएच कम हो गया, अगर क्या हो गया, सात से कम हो गया मतलब पीएच कम हो गया, तो फिर क्षार भी अपने आप कम हो जाएगा, ये पूछ रहा है हमसे, ठीक है। तो इसका डी आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चूने का पानी, अब देखो इसको भी मज़ेदार ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछता है। चूने का पानी क्लोरीन के साथ में प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है, देखो इसको ऐसे याद करेंगे। एक लड़का है जिसका नाम है चूना, क्या नाम है, चूना भाई साहब, और एक लड़की है जिसका नाम है कल्लो, क्या नाम है, कल्लो भाई साहब, कल्लो मैडम, ठीक है। ये ये दोनों हैं, एक का नाम है चूना और एक का नाम है कल्लो, रहता है ना नाम कल्लो, ठीक है। अब इन्होंने <laughs> क्या क्या की, शादी कर ली, क्या कर ली, शादी कर ली। अब इनका जो बच्चा होगा ना उसका नाम भी अजीब ही रखेंगे भाई, इनका नाम भी तो अजीब ही है, तो उनका नाम रखेंगे बिल्ली, क्या रखेंगे, बिल्ली। तो भाई साहब एक लड़का कौन था? चूना, और एक लड़की कौन थी? कल्लो। इन दोनों ने क्या कर ली? शादी कर ली। चलो शादी कर ली इन्होंने। अब शादी करने के बाद में उनकी जो लड़की हुई, लड़की मान लेते हैं, तो लड़की हुई उसका नाम क्या रखा? बिल्ली। तो बिल्ली देखो ये रही बिल्ली। तो ब्लीचिंग पाउडर इनके दोनों के मिलने से बनता है। किन किन के मिलने से बनता है? चूना और जब क्लोरीन आपस में मिलते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर बनता है। भूलोगे क्या कभी? नहीं भूलोगे ना, तो बस लाइक कर दो वीडियो को। चूना और कल्लो ने शादी कर ली भाई साहब, बल्ली को जन्म दे दिया, तो ब्लीचिंग पाउडर हो जाएगा। अब देखो आर्ट्स वालों को भी आराम से समझ में आएगा ना, मैं भी आर्ट्स वाला हूँ, तो अपने को ऐसे ही याद करना है। बाकी अगर आपको पहले से ही याद है तो अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन हाँ ये बिल्ली उल्ली तो याद कर ली हमने, लेकिन ये ये सूत्र जरूर याद कर लेना भाई, इसका क्या है ब्लीचिंग पाउडर का, ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं इसको, तो C A O C L two, कल्लो याद कर लो ऐसे भाई, कल्लो सी एल, सी एल को कल्लो ही तो बोलेंगे, तो सी एल हो जाएगा, C A O C L two, ठीक है। कोशिश करना ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र याद करने की, क्योंकि ये पूछा जाता है एग्जाम में, बताओ ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या है, फिर क्या बताओगे, तो C A O C L two, C A O C O C L two, मतलब इसको ऐसे भी आ, चलो इसको तो अपने माध्यम से याद कर लेना, C A C C A O C L two, ठीक है। कर लो तो याद हो ही जाएगा ना, सी एल टू पीछे भाई सी ए सी एल टू है, फिर आगे सी ए ओ कर लेना कैसे भी, ठीक है। बाकी ये तो कम से कम याद हो ही गया होगा आपको। अब एक और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, और मान के चलो जो मैं ट्रिक्स बता रहा हूँ ना वही आपसे पूछे जाएंगे क्वेश्चन, बाकी तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें है नहीं, क्योंकि यही आते हैं यार बार बार, तो यही पूछेंगे। देखो पूछ रहा है बिच्छू, और देखो वीडियो देखने का ये भी फ़ायदा है, जैसे यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया ये, अब जो बच्चे डायरेक्ट पीडीएफ से ही पढ़ेंगे ऐप के माध्यम से, तो उनको तो दिक्कत होने वाली है ना कि ये लिखा क्या है इसमें। देखो इस लिखा क्या है इसमें, बिच्छू बूटी का डंक किस अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, तो थोड़ा सा ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। यहाँ पर बूटी का मतलब है चींटी, है ना, तो मतलब ये गलत टाइप हो गया। तो बिच्छू और चींटी जो होती है इनके डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है ये पूछ रहे हैं, तो बताओ क्या क्या होगा, किसको कैसे याद करेंगे। अब देखो यहाँ पर भी गलत टाइप हो गया, यहाँ पर है मेथोनो मेथेनोइक अम्ल, कौन सा है यहाँ पर मेटिवो नहीं ये लिख गया कुछ, तो मेथेनोइक अम्ल है, कौन सा है मेथेनोइक अम्ल। अब इसको भी हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे और देखना अभी के अभी आपको याद भी हो जाएगा। मेथेनोइक अम्ल है, कौन सा अम्ल है? मेथेनोइक अम्ल। देखो भाई साहब दो लड़के हैं, एक का नाम है बिच्छू, दो, एक लड़का है बिच्छू और एक लड़की है चींटी। अब ये दोनों क्या है ना भाई साहब अपनी तरह ये मैथ में कमज़ोर हैं। किस में कमज़ोर हैं ये? मैथ में। तो बस हो गया यार, ये क्या लिखा हुआ है? मेथेनोइक अम्ल, मैथ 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 हो जाएगा। तो बिच्छू और चींटी किस में कमज़ोर हैं? मैथ में कमज़ोर हैं, तो मेथेनोइक अम्ल हो जाएगा। भूलोगे क्या? नहीं भूलोगे। कम से कम ये जो तीस दिन के अंदर अंदर हमारा तीस पैंतालीस दिन के अंदर हमारा पेपर आने वाला है ना, इनमें तो कम से कम याद रख लेना।
कौन कौन थे दो लड़के लड़कियां? एक तो था बिच्छू, एक था चींटी। ये दोनों किस में कमज़ोर है? अब ऐसा मैथ में कमज़ोर है तो मेथेनोइक अम्ल इनके डंक में पाया जाता है। तो आपको कभी भी चींटी देखे ना तो याद कर लेना फटाफट, जिससे क्या होगा आपका रिवीजन हो जाएगा कि भाई साहब ये तो मैथ में कमज़ोर है, ठीक है, किसमें कमज़ोर है? मैथ में। बाकी कमेंट वमेंट कर दो आप अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो। क्या समझ में आ गया ना आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। दांत का एनेमल किस से बना होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और फिर हम हाजिर हो जाएंगे ट्रिक लेकर। तो देखो जो दांत होता है इसका एनेमल किससे बना होता है? दांत सबसे कठोर पदार्थ हमारे शरीर में क्या है? चलो ये क्वेश्चन और रेडी हो जाएगा, वो है एनेमल, ठीक है। अभी जो इनेमल होता है ये किससे बना होता है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट। इसको कैसे याद करेंगे भाई? आपको ना भाई सभी जानते हैं हड्डियाँ दांत ये सभी कैल्शियम वगैरह से बने होते हैं, सही बात है, लेकिन ये तो पता है, लेकिन इसके बाद भी कैल्शियम फास्फेट होगा, कैल्शियम कार्बोनेट होगा, कैल्शियम ऑक्साइड होगा। बताओ अब यहाँ फंस जाते हैं बच्चे, कैल्शियम तो सभी को याद है लेकिन फास्फेट है, कार्बोनेट या ऑक्साइड है, तो फिर कैसे याद करेंगे इसको भी देखो हम पढ़ेंगे अच्छे से, ट्रिक से याद करेंगे। देखो जो दांत होते हैं, अपन जब कुछ खाते हैं तो दांतों में क्या होता है? फंस जाता है। क्या होता है बच्चों? फंस जाता है। तो इस यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? फास्फेट, फास लिखा हुआ है ना। तो दांत जब हम कुछ खाते हैं तो फंस जाता है वो दांतों में। रोटी खाई, कुछ ऐसे मतलब फ्रूट फ्रूट खाए, वो थोड़ा सा जैसे मान लो आम ही खाया तो वो थोड़ा सा होता है ना धागों की तरह, वो फंस जाता है। तो बस ऐसे याद कर लो, कैल्शियम फास यानी फंस यानी फास्फेट हो जाएगा, बस हो गया याद आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे शरीर की पीएच सीमा कितनी होती है? मतलब पीएच सीमा का मतलब है कि कहाँ से कहाँ तक लेकर हमारे पी हमारे में पीएच पाया जाए, पीएच कितना होता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सात से सात पॉइंट आठ आठ तक पीएच हमारा होता है, ठीक है। रक्त का कितना होता है कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि हम शायद ऑलरेडी पूछ चुके हैं, नहीं पूछा होगा शायद आठ नाइन्थ वालों को पूछा होगा, लेकिन कम से कम आप भी बता दो कमेंट करके, ये तो आपने याद भी किया होगा कि रक्त का पीएच कितना होता है, ठीक है। ये हमारे शरीर का है सात पॉइंट से सात पॉइंट आठ तक, तो सात पॉइंट जीरो से सात पॉइंट आठ तक। तो बताओ आप रक्त का पीएच कितना होता है हमारे खून का। तो देखते हैं कितने बच्चों का राइट आंसर आता है। अब देखो वर्षा को अम्लीय वर्षा कब कहेंगे? भाई वर्षा जो है ना वो अम्लीय वर्षा कब होगी, उसका पीएच कितना होना चाहिए? भाई पीएच आप सभी को पता है कि भाई पीएच अम्ल कब होता है, जब सात से नीचे होता है। मतलब चलो हो सकता है आपको पता नहीं हो, तो जीरो से सात तक जो पीएच होता है वो अम्लीय होता है, और सात से चौदह तक जो होता है वो क्षारीय होता है। तो अम्लीय वर्षा कब होगी? जब सात से नीचे पीएच होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा जब पीएच पाँच पॉइंट छः से नीचे गिर जाएगा तो फिर वो अम्लीय वर्षा होगी, ठीक है ना, मतलब फिर वो जो उसमें ज़्यादा है वो अम्ल हो जाएगा। अगला प्रश्न है सोडियम हाइड्रोक्साइड एक क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक मजबूत आधार है। क्या है? एक मजबूत आधार। सोडियम हाइड्रोक्साइड एक क्या है? ये मजबूत आधार है, हमने कर ही लिया भाई साहब, बार बार दे रहे हो आप। एक जलीय गोल, भाई साहब एक जलीय घोल लाल लिटमस को लिटमस घोल को नीला कर देता है, तो निम्नलिखित में से किस समाधान को अधिक जोड़ने से परिवर्तन उलट जाएगा? मतलब ये घर एक एक क्या है, लाल लिटमस है, ठीक है। अब लाल लिटमस जो है वो इसमें क्या क्या एक जलीय घोल था, वो जब इसमें डाला तो ये नीला हो गया। कैसा, लिटमस एक पेपर होता है, तो ये पेपर कैसा हो गया, नीला हो गया। अब ये कह रहा है कि हम इनमें ये जो है ना ऑप्शन, इनमें से कौन सा गोल डालें या फिर इनमें से हम क्या डाल दें कि इसका उल्टा हो जाएगा, मतलब अभी नीला है तो वापस लाल हो जाएगा। तो बताओ क्या करें हम, तो राइट आंसर हो जाएगा कि भाई साहब इसमें आप हाइड्रोक्लोरिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दो। क्या डाल दो आप इसमें, हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दो तो वापस उल्टा हो जाएगा। जब कॉपर ऑक्साइड और तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रतिक्रिया करते हैं तो रंग बदलता है। तो बताओ क्या रंग बदलता है, नीला हरा रंग बदलता है। भाई साहब ये भी शादी करेंगे कॉपर ऑक्साइड और तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जब दोनों शादी करेंगे तो शादी कर लेंगे तो रंग कौन सा देंगे, ये नीला और हरा देंगे। भाई साहब हरा हरा दिखेगा फिर इनको तो, है ना, मतलब फिर तो खेत ही खेत दिखते हैं, गाने आते हैं ना अपने, वही वाला माहौल है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का, देखो इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है। तो ये भी पूछ सकता है कि बताओ साबुन बनाने में किसका यूज किया जाता है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का। इससे याद कर लो भाई, स से साबुन हो जाएगा, सोडियम हो जाएगा, कर ही लोगे यार इतना तो याद। अगला प्रश्न है, सोडियम हाइड्रोक्साइड फिनोल फथेलिन घोल का को बदल देता है, किसमें बदल देता है, तो गुलाबी रंग में बदल देता है। ये इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, है ना, जो इंपॉर्टेंट होंगे ना वो मैं आपको बता ही देता हूँ। अगला प्रश्न आपके लिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र बताइए। मैं आपसे बार बार कर रहा हूँ कि ये सूत्र पूछेंगे आपसे, एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली आएगा ही आएगा। तो जो वॉशिंग सोडा होता है, अभी भी हमने जाना था कपड़ा वाला, तो जो वॉशिंग सोडा होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा, एन ए टू, अभी हमने किया था ना नाटू, नाटू कोटी, नाटू कोटी, नाटू कोटी, ये नाटू कोटी क्या हो जाएगा, मतलब आप ऐसे याद कर लो, नाटू कोटी, नाटू कोटी, एक किसी का नाम है, नाम ही याद कर लो आप, तो क्या याद करोगे, नाटू कोटी, नाटू कोटी, नाटू कोटी कौन है, नाटू कोटी एक महिला है, नाटू कोटी एक महिला है जो कपड़े धोने जा रही है, कपड़े धोने का मतलब है वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा है तो लेकर जाएगी। तो नाटू कोटी कौन है, एक महिला है जो कपड़े धोने जा रही है। ना का मतलब हो जाएगा एन ए, टू का मतलब हो जाएगा एन ए टू, को का मतलब सी ओ और टी का मतलब थ्री, तो N A two C O three, पीछे बता दो dot ten H two O हो जाएगा, ठीक है। तो टेन एच टू ओ जरूर याद रखना भाई। जो अपना वो जो होता है ना, एक होता है क्या बोलते हैं उसको, जो अपना डिटर्जेंट पाउडर होता है, इसे याद कर लेना, वो दस रुपए की जो थैली आती है ना उसको लेकर जा रही है। कितने रुपए की, दस रुपए की, तो टेन एच टू ओ जरूर याद कर लेना भाई। दस रुपए की वो जो डिटर्जेंट पाउडर का वो एक पैकेट आता है उसको वो लेकर जा रही है। कौन, नाटू काटी, नाटू कोटी, नाटू कोटी एक महिला है, अपनी काकी है अपनी, वो लेकर जा रही है। चलो आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय नमक नहीं है, तो अम्लीय नमक इनमें से कौन सा नहीं है, तो C H three, C H three C U N A, ये एक क्या नहीं है, नम, अम्लीय नमक नहीं है। अगला प्रश्न है, जो दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ना, मैंने उनकी ट्रिक बना दी है और आप उन्हीं को ज़्यादा फोकस करना, ठीक है। बाकी देखो अपना तो फर्ज है पूरे टॉपिक, पूरे जो क्वेश्चन है वो आपके लिए लाना, तो वो मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ। एन ए सी एल का घोल है, बताओ ये एन ए सी एल का जो घोल है वो क्या है? तो राइट आंसर मतलब इसके बारे में थोड़ा सा बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा कि ये एक तो पीएच पेपर को हरा कर देता है, और दूसरा है क्या कर देता है, ये पीएच पेपर को हरा कर देता है, और दूसरा है कि लिटमस को प्रभावित नहीं करता। तो ये यहाँ पर पूछ रहा है, तो राइट आंसर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जो इंपॉर्टेंट नहीं होंगे ना तो वो अपन ज़्यादा ध्यान भी नहीं देंगे, भाई क्यों टाइम वेस्ट करें ज़्यादा। लेकिन वही है यार कि अपना तो फ़र्ज बनता है आपके लिए लेकर आना। अनेक लवण वायुमंडल से जल को अवशोषित कर लेते हैं। कई सारे लवण क्या होते हैं, वायुमंडल से जल को अवशोषित कर लेते हैं। तो बताओ ये गुण जो होता है इसको क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं डिलीकेंसेस। क्या बोलते हैं? डिलीकेंसेस बोलते हैं, डिलीकेंसेस। पीएच एक जो होता है वाला एक जलीय घोल बताओ कैसा होगा, जिसका पीएच एक होगा। अभी हमने समझाया था कि भाई सात जीरो से लेकर सात तक जो होता है अम्ल होता है, तो जिसका पीएच एक है वो क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा अम्ल होगा। फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे अम्ल की मात्रा घटती चली जाएगी, ठीक है, याद हो जाएगा आपको। अगला देखो, ओ भाई साहब एक और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि अंडे का जो छिलका है वो बना होता है, बताओ किसका बना होता है? अंडे का छिलका किसका बना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री। अब इसको कैसे याद करेंगे? इसको ऐसे याद करेंगे भाई साहब, देखो यहाँ पर ध्यान से, हम ऐसे याद करेंगे कि भाई अंडा कौन खाया, काको। हमारा जो काको था, काको क्या होता है, जो हमारे क्या बोलते हैं अंकल जी होते हैं ना, अंकल जी, उनको बोलते हैं काका। क्या बोलते हैं? काका। तो काको अंडा खा गया, कौन खा गया? काको, मतलब काको जो होता है ना वो अंडा खा गया, ठीक है। तो का यानी सी ए, को यानी को हो जाएगा। और कितने अंडे खा गया? तीन अंडे, ऐसे भी याद रख लेना। तो हमारे काका जो थे वो क्या खा गए? तीन अंडे खा गए। तो अंडे का छिलका जो होता है वो किसका बना होता है? सी ए सी ओ थ्री का। तो काको क्या खा गया? हमारा अंडा खा गया। आपके पिताजी ने पूछा कि बताओ अंडे कौन खा गया, यहाँ पर मैंने तीन अंडे रख रखे थे, उनको कौन खा गया? तो आप कहो काको। क्या कहोगे आप? काको सा खा गए। काको सा भी हमारे जो आपने क्या बोलते हैं पद्मावत मूवी ऐसे कुछ देखा होगा ना, तो उनमें भी ऐसे ही वर्ड आपको सुनने में मिले होंगे। तो काको क्या खा गया? अंडे को खा गया। कितने अंडे थे? तीन अंडे थे भाई साहब, खा गया ये, तो हो जाएगा याद। दही को पीतल के बर्तन में, चलो ये तो आधो अधूरा क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे। जब एक परखनली में, ये भी पहले का ही है, कर लिया, एक जले गोल में, ये भी पहले का ही है यार, ये डबल बार कैसे आ गए। आदर दिन वाला भी हो गया, ये भी हो गया। सोडियम कार्बोनेट एक क्षारीय नमक है, सोडियम कार्बोनेट एक ये तो ये भी हो गया, ये भी फास्फेट होता है, इसकी प्रकृति, अच्छा ये नहीं हुआ, चलो ठीक है। अभी हमने जाना कि भाई जो दांत होते हैं ना हमारे, उसमें कौन सा कौन सा कैल्शियम होता है, दांतों में फंस जाती है ना कोई भी चीज़, तो कैल्शियम फास्फेट हो गया।
अब ये जो कैल्शियम फास्फेट होता है इसकी प्रकृति कैसी होती है, मतलब ये खट्टा होता है, मीठा, मतलब क्या बोलते हैं, अम्लीय होता है। दो ही तो ये होता है ना, अम्ल और क्षार। तो बताओ ये अम्लीय होता है, क्षारीय होता है या फिर दोनों नहीं होता? तो राइट आंसर हो जाएगा ये क्षारीय होता है। भाई देखो जो दांत होते हैं ना, दांत जब कोई भी डसता है तो वो कड़वा ही तो होता है ना, कड़वा, मतलब ऐसे कुछ याद कर लो तो कड़वा का मतलब क्षारीय। तो कैल्शियम फास्फेट कैसा होता है, क्षारीय होता है। अभी पार्ट पूरा नहीं हुआ है, अभी हम आगे बढ़ेंगे। और आज आपको जो कल जिन तीन बच्चों ने टॉप किया था, फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक आई थी, उनका भी नाम बताएंगे। लेकिन उनसे पहले अगर अभी तक आप फ़ायदा नहीं उठा रहे हो, अभी तक आप टेस्ट नहीं दे रहे हो, तो आप भाई साहब बहुत ही पीछे चल रहे हो। तो आप जाकर अपना जो ऐप है उसको इंस्टॉल करें और वहाँ से फिर डेली टेस्ट तो अभी नहीं होता है, बाद में होगा जब एक ये सिलेबस कवर हो जाएगा, जब हम मेरा एक तरीके से छाले भी अच्छे से हो जाएंगे, फिर थोड़ा सा वीडियो को लंबा करेंगे हम और, और भी ज़्यादा फास्ट हम चलेंगे ताकि आपका सिलेबस जल्दी से हो जाए और फिर हम रिवीजन पर रिवीजन करते रहें, ठीक है। तो ये सभी आप ज़रूर कर लो हमारे साथ बने रहने के लिए। और ज़्यादा कोई फीस इसमें लग नहीं रही है दोस्तों, केवल उनचास रुपये लग रहे हैं। उनचास रुपये में तो आपका एक महीने का रिचार्ज भी नहीं होता, और रिचार्ज के बदले आपको क्या मिलता है, कुछ भी नहीं मिलता। जबकि अगर आप ये जो, अ, पचास रुपये में ये सब्सक्रिप्शन ले लोगे एक तरीके से, तो भाई साहब आपके चांस बन जाएंगे एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्राप्त करने के। तो रिचार्ज में तो हमें कुछ भी नहीं मिल रहा, फिर इसमें तो इतना कुछ मिल रहा है। क्या मतलब मेहनत लग रही है कि नहीं लग रही है आप बताओ। डेली आपके लिए पीडीएफ बनाना, फिर वहाँ पर क्या बोलते हैं, एक एक क्वेश्चन में देखो जब टेस्ट बनाते हैं ना हम, तो टेस्ट में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। एक टेस्ट को बनाने में पचास क्वेश्चन का टेस्ट बनाया था मैंने, उसको बनाने में दो से तीन घंटे लगते हैं। आप सोचोगे इतना कैसे लगेगा, भाई लिखने में नहीं लिखते लेकिन टाइप करते हैं ना मोबाइल से। तो पहले तो क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखने के बाद उनमें चार ऑप्शन छाँट के उन चार ऑप्शनों को जमाओ। सच में बहुत ही ज़्यादा मतलब रिस्की काम है, लेकिन कोई बात नहीं, ये जब तक चलेगा जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता। तो आप इतना तो जो है आराम से कर सकते हो, और इसके लिए आपको ये ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो देखो दोस्तों, हम पूरी कोशिश करना है, कर रहे हैं आपको अच्छे से, अ, ये स्कॉलरशिप दिलाने की, तो आपको भी, अ, कोशिश करनी है हमारे साथ बने रहने की, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक मिट्टी का एक नमूने को पानी में मिलाकर जमने दिया जाता है। एक मिट्टी का कुछ भी मान लो, मिट्टी का कुछ आकृति बनी हुई है, मूर्ति बनी हुई है, कुछ भी, तो उसको क्या किया जाता है, पानी में मिलाकर जमने दिया जाता है। भाई ज-, जमने देते हैं इसको, मिट्टी का गोल मान लो, पानी उसमें मिलाई हुआ है, अब इसको जमने दे दिया जाता है। स्पष्ट सतह पर तैरने वाले गोल पीएच पेपर को पीला नारंगी रंग में बदल देता है। तो इनमें से कौन सा इस पीएच पेपर का रंग, चलो इसको छोड़ो, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही नहीं, आ, ये भी हमने कर लिया था वो। आ, अगला प्रश्न है, चलो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दृष्टिबाधित जो विद्यार्थी होते हैं, जो बेचारे नहीं देख पाते हैं, तो वो जो होते हैं उनको किस अम्ल क्षार सूचक के रूप में वो उपयोग करते हैं? दृष्टिबाधित विद्यार्थी निम्नलिखित में से किसको अम्ल क्षार सूचक के रूप में उपयोग करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा वेनिला एंसिस। क्या हो जाएगा? वेनिला एंसिस। आप ऐसे याद रखो, आपकी जो है ना मतलब कोई फ्रेंड है और उसका नाम है वेनिला, क्या नाम हो जाएगा? वेनिला। तो बस याद हो जाएगा वेनिला। कोई भी दृष्टि मतलब नेत्रहीन नाम आते हैं, आप वेनिला ट्रिक करके आ जाना। अगला प्रश्न है, ये, ये प्रश्न है लेकिन इसमें ये आधा अधूरा है तो इसको छोड़ देते हैं। सोने का घोल, चलो सोने को घोलने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो सोने को मतलब घोलना है तो उसके लिए एक्वा रेजिया, किसका नाम है? एक्वा रेजिया। एक्वा रेजिया ऐसे याद रख लो। आपकी एक फ्रेंड है, आपकी क्या है, एक फ्रेंड है जो भाई साहब मतलब सोने के आभूषण बहुत ही ज़्यादा पहनती है, सोने के गहने बहुत ही ज़्यादा पहनती है। उस फ्रेंड का नाम क्या है? रजिया। क्या नाम है? क्या नाम है? रजिया। तो बस रजिया से हो जाएगा एक बार रजिया। सोने के घोलने के लिए कौन किसका उपयोग किया जाता है? एक्वा रेजिया का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है जो कि सही है क्या, निम्नलिखित में से कौन सा आधार नहीं है? तो डी हो जाएगा सी टू एच फाइव। चलो छोड़ो इसको, ज़्यादा समझ में भी नहीं आएगा और आपके लिए भी टफ हो जाएगा। कौन सा आधार नहीं है ये ज़्यादा पूछेंगे भी नहीं, जो इंपॉर्टेंट है ना वो मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। सभी धातु ऑक्साइड पानी के साथ प्रतिक्रिया करके नमक एसिड बना देते हैं, तो ये सही बात है। इनमें से ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा कथन है जो सही नहीं है। देखो ये कुछ फैक्ट भी पूछ सकता है, जैसे सभी धातु कार्बोनेट एसिड के साथ प्रतिक्रिया करके नमक, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड बना देते हैं, तो सही बात है, लेकिन ये ज़्यादा समझ में भी नहीं आएगा। सब कुछ धातुएं अम्ल के साथ क्रिया करके नमक और हाइड्रोजन बना देती हैं, ये भी सही है। कुछ गैर धातु ऑक्साइड पानी के साथ में प्रतिक्रिया करके एसिड बना देते हैं, ये भी सही है। बाकी ये दूसरा वाला गलत है इसमें, ठीक है। तो ज़्यादा आपको समझ में जो मैंने बताई है कम से कम वही याद कर लो आप, तो वही काफ़ी है आपके लिए, ठीक है। ज़्यादा कुछ ये करने की ज़रूरत नहीं है हमें, ऐसे इतने क्वेश्चन पूछेंगे नहीं आपसे। हाँ ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछेंगे कि भाई अम्ल के लिए आपको बताना है कि अम्लों के लिए इनमें से कौन सा कथन सही है। तो अम्लों के लिए ये थर्ड वाला सही है कि खट्टा, ये जो अम्ल होता है ना ये खट्टा कर देता है किसी भी पदार्थ को और नीले लिटमस को लाल में बदल देता है। ये, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर अभी तक ध्यान नहीं दिया था, अब ध्यान दे लो इसमें, ये प्र-, इस प्रश्न में कि अम्ल का एक गुण बताइए, अम्ल क्या करता है, और इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कैसे। तो अम्ल होता है ना, अम्ल नीले को ल-, लाल में बदल देता है। अब इसको ऐसे याद कर लो, अनिल, क्या याद करो, अनिल, है ना। अब बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ मैं आपको, और इसी में आपका एक नंबर मिलने वाला है। अनिल, अ का मतलब हो जाएगा, अ का मतलब क्या हो जाएगा, अ का मतलब हो जाएगा अम। और जो बच्चे यहाँ तक देख रहे हैं ना, आपके लिए एक लाइक कर दो, क्योंकि आप, अ, मतलब क्या बात, क्या बोलते हैं, काबिल हो आप इस स्कॉलरशिप को प्राप्त करने के लिए। क्योंकि मुझे प्रॉब्लम हो रही है, है ना, और वीडियो ज़्यादा अच्छा नहीं बन रहा होगा मुझे पता है, लेकिन फिर भी आप यहाँ तक टिके हुए हो, मतलब आपके अंदर वो जुनून है इसकी स्कॉलरशिप को प्राप्त करने का।
तो बहुत अच्छी बात है। देखो अम्ल का मतलब है, क्योंकि दो चीज़ें हैं यहाँ पर, एक तो है अम्ल और एक है क्षार। ये दोनों चीज़ों के बारे में पूछा जाता है कि बताओ अम्ल क्या करता है और क्षार क्या करता है। तो आपको अनिल याद रखना है, अ का मतलब हो जाएगा अम्ल। तो अम्ल क्या करता है, नीले को, नी यानी नीला और ल यानी लाल, तो नीले को लाल में बदलता है। क्या याद किया आपने, अनिल। अनिल का मतलब अ यानी अम्ल हो जाएगा, नी का मतलब नीला हो जाएगा, ल का मतलब लाल हो जाएगा। तो अम्ल नीले को लाल में बदलता है। अब आगे दूसरी तरफ चलते हैं। दूसरा है क्षार। क्या है, क्षार। दोस्तों फिर कह रहा हूँ जरूर याद रखें, पूछा जाता है। क्षार क्या करता है, ये लाल को नीले में बदलता है। अब ये एक लड़की है, अभी तो हमने अनिल याद किया, अब याद करो क्षालिनी या शालिनी। क्या याद करो, शालिनी। शालिनी है, सा यानी क्षार, ली यानी मतलब लाल और नी यानी मतलब शालिनी, नी यानी नीला हो जाएगा। तो शालिनी, सा यानी क्षार, अनिल अ यानी अ यानी अ यानी अम्ल हो जाएगा। तो ऐसे याद कर लेना आप, ठीक है। और ये तो इम्पोर्टेंट नहीं है, एन की प्रक्रिया में बनता है, क्या बनता है इसमें, वो ये भी अपना एन ए, चलो ये छोड़ो, आपके लिए भी टफ हो जाएगा। एच टू ओ का जरूर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जो एच टू ओ होता है ना, H two O, H two O मतलब जल, तो जल का पी एच भी पूछ लेगा आपसे, जैसे रक्त का पी एच पूछ लेता है, हमारे शरीर का पूछ लिया, वैसे जल का भी पूछ लेता है। तो राइट आंसर हो जाएगा सात। क्या हो जाएगा, सात होता है। तो जल का पी एच क्या, क्या होता है, सात होता है। अब सात कैसे होता है, देखो सात जिसका भी होता है ना, वो ना तो अम्ल होता है ना ही क्षार होता है। अब जल भी तो ऐसा ही है भाई, जल जैसे हमने ये सुना है ना कि भाई जल को तो जिसमें भी डालो उसी का आकार ले लेता है, मतलब बेचारा जल तो तटस्थ है, जिसके साथ आप इसको ले जाओगे उसी के साथ ये चला जाएगा। तो ऐसे याद रख लो, इसलिए इसका क्या होता है, साथ होता है, या जल सभी का साथ देता है, ऐसे याद कर लो, है ना। और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। चूने का पानी क्लोरीन के साथ में आज तो देखो ये अभी आएगा, अभी हमने पढ़ा था ना कि एक चूना लड़का था, एक कल्लो लड़की थी, इन्होंने जब शादी करी इनका बेटा हुआ, इनका नाम रखा बिल्ली। बिल्ली का मतलब ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र भी हमने याद किया। अब देखो ऐसे भी पूछ सकता है, तो इसका ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र याद रख लेना, C A O C L two. C L two है ना, कल्लो कल्लो कल्लो, बस ऐसे याद कर लो, C A O C L two कल्लो, ठीक है। आगे इलेक्ट्रोड द्वारा किया जाता है, ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। चलिए आज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो यहीं पर समाप्त हो जाते हैं दोस्तों। आगे भी मैं ना अब पूरी ट्रिक्स के माध्यम से आपको याद करवाऊंगा जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्योंकि इनसे हमें याद हो जाते हैं। और दूसरी बात, कुछ क्वेश्चन थोड़े से टफ लगे होंगे तो उनको छोड़ दो, ज़्यादा उनमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वैसे भी मैं बता देता हूँ। अब कल जो हमारा टेस्ट हुआ था उसमें टॉप पर कौन रहे थे, तीन बच्चे टॉप थ्री में कौन रहे थे उनको हम बता देते हैं। ये ग्यारहवीं वालों का है, वैसे ये वीडियो भी तो ग्यारहवीं के लिए है।
तो इनमें किसने टॉप किया था? देखो वहाँ पर हमने ना पचास क्वेश्चन पूछे थे। कितने क्वेश्चन? पचास क्वेश्चन। एक क्वेश्चन दो नंबर का था और क्वेश्चन कहाँ से आए थे? जो हमने वीक में पढ़ा ना वही पूछा था, तो वीकली टेस्ट था मतलब ये। तो इसमें जो फर्स्ट रैंक आई है वो आई है अनुप्रिया की। किसकी आई है? अनुप्रिया की आई है। इसमें पचास क्वेश्चन थे और I think पच्चीस मिनट का टाइम रखा था हमने। जिन क्वेश्चनों को इन्होंने, इस बालिका ने छः मिनट ग्यारह सेकंड में ही कर दिया है और इन्होंने परसेंट बनाई है छियासी परसेंट। कितने बनाई है इनके? छियासी परसेंट। तो छियासी परसेंट इन्होंने स्कोर किया है सौ परसेंट में से छियासी परसेंट। और भाई साहब इनके नंबर आए हैं, इनकी फर्स्ट रैंक आई है, ठीक है। तो इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आगे भी ये जो रैंक है ना, आप इसको बरकरार रखें, मतलब बनाए रखें। आगे भी कोशिश करें कि ये रैंक आपकी हमेशा बनी रहे। दूसरी रैंक आई थी सीमा, आ, क्या नाम है, मीमा माली। सीमा की दूसरी रैंक आई थी। इन्होंने भी जो है ये देखो, इन दोनों के बराबर बराबर नंबर आए हैं और वहाँ पर भी ऐसा ही होगा। तो यहाँ टेस्ट के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि भाई ये ज़रूरी नहीं है कि दोनों के बराबर नंबर आने से दोनों के बराबर रैंक होगी, नहीं, आपने कितना टाइम दिया है ये भी मैटर करेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आपको एक बात और भी अच्छे से पता चल गई यहाँ पर। अब देखो जो इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं उनको एक और बात पता चल गई ना कि भाई आपको कोशिश करनी है कि टाइम कम लगे और जल्दी से वो आपको उसका पेपर को निपटा दो, क्योंकि अगर आपके भी सेम नंबर है और आपके दोस्त दूसरा है उसका भी सेम नंबर है, लेकिन आपने ज़्यादा टाइम दिया है तो फिर आपकी रैंक पीछे चली जाएगी, ठीक है। तो ये भी बात आपको यहाँ पर जानने को मिल गई और ये तो बहुत अच्छी बात है, अपने को तो रैंक लेकर आनी है ना अच्छी सी। तो जो सीमा है उनकी रैंक आई है सेकंड, जिन्होंने भी छियासी परसेंट इनके बने हैं, दोनों के ही मतलब पढ़ने में दोनों ही अच्छी हैं, लेकिन इन्होंने गलती ये कर दी कि इन्होंने ज़्यादा टाइम दे दिया। तो आगे से इस गलती को सुधार लेना। तो आपको जब इन गलतियों को आप यहीं से सुधार लोगे तो भाई साहब एग्जाम में तो फोड़ क्या जाओगे आप। तीसरी रैंक आई थी हमारे भाई की, जिनका नाम था आयुष वर्मा। इनके परसेंट बने, इन्होंने भी सात मिनट ही लिया है, मतलब कम ही टाइम लिया है, लेकिन इनके थोड़ा सा क्या हो गया, एक दो क्वेश्चन गलत हो गए होंगे, इसलिए इनके परसेंट बने हैं छिहत्तर परसेंट। तो ये हमारे तीनों विद्यार्थी थे जिन्होंने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक आई है। तो इन तीनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। बाकी जो विद्यार्थी थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उनको भी हार्दिक शुभकामनाएं। अभी आपके कई सारे टेस्ट होंगे तो उनमें आप कोशिश करना अच्छी रैंक लाने की। और जो विद्यार्थियों ने अभी तक टेस्ट वगैरह नहीं दिए हैं तो वो भी आ, जो है हम अपने ऐप को इंस्टॉल करके और जो मैंने कोर्स बताया था उसको परचेज़ करके और टेस्ट वगैरह ज़रूर दें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो पीडीएफ आपको डेली वहाँ पर मिलती है उनसे रिवीजन वगैरह ज़रूर करें और आप अपनी तैयारी को अच्छे से करें, ठीक है। तो आज का पेपर यहीं पर, आज का जो वीडियो है वो यहीं पर समाप्त होता है। अब मिलेंगे कल, जब तक I think भगवान से दुआ है कि छाले हमारे ठीक हो जाएँ और फिर हम अच्छे से वीडियो बनाएँ। तो तब तक के लिए आप सभी अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।